केजरीवाल पर एचसी की टिप्पणी, किसी के घर दफ्तर में घुसकर हड़ताल नहीं कर सकते। दिल्ली में राज्य सरकार और उपराज्यपाल के बीच चल रही खींचतान को लेकर अब दिल्ली हाईकोर्ट ने टिप्पणी की है। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल करीब सात दिन से हड़ताल पर है। इस पर टिप्पणी करते हुए दिल्ली हाईकोर्ट ने कहा है कि हम समझ नहीं पा रहे हैं कि ये धरना है या फिर हड़ताल और क्या इसकी कोई अनुमति ली गई है या फिर खुद ही तय कर लिया गया है। कोर्ट ने पूछा है कि ये खुद व्यक्तिगत रूप से तय किया गया फैसला है तो ये एलजी के घर के बाहर होना चाहिए था। क्या एलजी के घर के अंदर ये धरना करने के लिए इजाजत ली गई है? हाईकोर्ट ने कहा है कि आप कैसे किसी के घर या फिर दफ्तर में जाकर हड़ताल पर बैठ सकते हैं। उन्होंने सीधा सवाल किया है, जैसे ट्रेड यूनियन अपनी मांगों को लेकर धरने पर बैठती है, क्या ये वैसे ही हड़ताल है? धरने पर बैठने का फैसला कैबिनेट का है या फिर व्यक्तिगत फैसला है? कोर्ट की ओर से कहा गया है कि इसका जल्द से जल्द कोई समाधान ढूंढा जाना चाहिए। सुनवाई के दौरान गृह मंत्रालय ने कोर्ट को बताया कि आईएएस ऑफिसर हड़ताल पर नहीं है। कोर्ट ने कहा है कि उस मामले में हम आईएएस एसोसिएशन को भी पार्टी बना रहे हैं और सुनवाई शुक्रवार को करेंगे। गौरतलब है कि रविवार को आम आदमी पार्टी ने प्रधानमंत्री आवास को घेरने की कोशिश की, लेकिन पुलिस ने उन्हें संसद मार्ग से आगे नहीं बढ़ने दिया। हालाँकि कहा जा रहा है कि दिल्ली सरकार और आईएएस अधिकारियों के बीच चल रहा ये टकराव सोमवार को खत्म हो सकता है। रविवार शाम को आपके मंडी हाउस से संसद मार्ग तक के मार्च के बाद केजरीवाल ने आईएएस अफसरों से एक बार फिर काम पर लौट जाने की अपील की। सूत्रों के मुताबिक केजरीवाल की अपील पर आईएएस अधिकारी सोमवार को इस पर फैसला ले सकते हैं। उपराज्यपाल के आवास पर पिछले सात दिन से धरने पर बैठे मंत्री सत्येंद्र जैन की रविवार को आधी रात अचानक तबीयत बिगड़ गई। उन्हें फौरन एलएनजेपी अस्पताल में भर्ती कराया गया है। अचानक तबीयत बिगड़ने पर डॉक्टरों की एक टीम उन्हें एलएनजेपी अस्पताल लेकर गई। डॉक्टरों ने बताया कि मंत्री को कुछ दिनों तक अस्पताल में ही रखा जाएगा। उन्हें ग्लूकोज चढ़ाया जा रहा है। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने खबर की पुष्टि की है। उन्होंने ट्विटर पर लिखा, सत्येंद्र जैन की अचानक स्वास्थ्य खराब हो गई है, जिसकी वजह से उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया है। अरविंद केजरीवाल के इस आंदोलन को अब देश के कई अन्य नेताओं का समर्थन मिलना शुरू हो गया है। रविवार को नीति आयोग की बैठक के लिए नई दिल्ली पहुँचे Karnataka CM H D Kumaraswamy, Andhra Pradesh CM Chandrababu Naidu, Kerala CM Vijayan और बंगाल की ममता बनर्जी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से इस बारे में बात की है। इसके अलावा भी विपक्ष पार्टियों के कई नेता लगातार अरविंद केजरीवाल के समर्थन की बात कर रहे हैं।